दोस्तों, कई बार ब्लीच को लेकर काफ़ी सारे लोगों के मन में बहुत सारी बातें होती हैं कि ब्लीच हमें कैसे करना चाहिए घर पर और कितनी देर इसको अपने फेस पर रखना चाहिए और अलग-अलग ब्लीच किस-किस चीज़ के लिए होते हैं, किस-किस प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन के लिए होते हैं। तो आज मैं आप सबके साथ डी tan ब्लीच का एक जो है वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आपको टैनिंग हो रखी है तो आप इस तरीके के डी tan ब्लीच का यूज़ कर सकते हैं। ये fem का है फॉर एक्टिव tan removal और ये जो है थ्री यूज़ के लिए आता है। इसमें नो एडेड अमोनिया है और डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है for safety, all skin types के लिए है। एंड इसका जो प्राइस है वो है एट्टी टू रुपीज़ का एंड थर्टी ग्राम्स का इसका नेट वेट है, यानी कि आप एट्टी टू रुपीज़ में आप तीन बार आराम से ब्लीच कर सकते हो। इसमें क्या मेंशन किया हुआ है कि एक्टिव tan removal system है, फाइव ग्लो इन फिफ्टीन मिनट्स हैं। तो क्या है, skin radiance, clear complexion, glowing skin, sun tan removal, removes dead skin cells. तो ये है इसके जो है क्लेम्स। इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं चलिए वो भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर आपको क्रीम ब्लीच मिल जाएगी और आपको एक्टिवेटर मिल जाएगा, पाउडर एक्टिवेटर, साथ में प्री bleach cream और पोस्ट bleach cream भी मिल जाएगी आपको। तो तीन तीन सैशे हैं क्योंकि तीन बार यूज़ करना है। और ये स्पून मिला हुआ है क्रीम और एक्टिवेटर को निकालने के लिए, साथ में एक स्पैचुला है और ये मैनुअल है जिससे कि आप देखकर समझ सकते हो कि इसको जो है कैसे यूज़ करना है, कितनी देर रखना है, पैच टेस्ट कैसे करना है। पहली बार यूज़ कर रहे हो तो पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा जिससे कि कोई भी रिएक्शन आपको नहीं होने पाए। तो ये रहा प्री bleach cream, इसको हमें सबसे पहले यूज़ करना है अपने फेस पर। तो क्रीम को जो है मतलब ब्लीच को मिक्स करने से पहले आप इसको अप्लाई कर लीजिए अपने फेस पर एक पाउच खोलकर और अच्छे से मसाज कर लीजिए अपने फेस पर, जिससे कि ये अच्छे से आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए। बहुत अच्छी सी इसकी फ्रेगरेंस आ रही थी, बहुत अच्छा लग रहा था, बिल्कुल सिट्रस जैसी इसकी खुशबू है और बहुत अच्छी लग रही थी मुझे। तो अच्छे से ये एब्जॉर्ब हो गई है। इसके बाद हमें एक जो है कांच की बोल लेनी है, याद रखिएगा कोई भी मेटल की बोल मत लीजिएगा। और उसमें हमें एक स्पून निकालना है। वैसे तो ये स्पून काफ़ी ज़्यादा बड़ा था, उतना ज़्यादा अमाउंट आपको यहाँ पर नहीं दिखेगा, अगर आप भरकर निकालोगे तो आपको लगेगा सब खत्म हो जाएगा। तो आपको ऐसा ध्यान देना है कि तीन बार यूज़ करना हो तो इसी हिसाब से आप अमाउंट निकालिए क्रीम का। इसके बाद आपको एक्टिवेटर लेना है। वैसे तो चार से पाँच जो है चुटकी आप भर के लेते हैं तो उतना काफ़ी रहता है, बट यहाँ पर चूँकि स्पून दिया हुआ है तो ये छोटा वाला स्पून भर कर मैं ले रही हूँ, पूरा ऊपर तक नहीं भरा है, हल्का सा खाली छोड़ दिया मैंने। और इस तरीके का ये दिखता है कुछ एक्टिवेटर, इसके अंदर थोड़े से शाइनी से पार्टिकल्स भी पड़े हुए हैं। तो अब हमें क्या करना है कि हमें इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तब तक मिक्स करना है जब तक ये एक्टिवेटर अच्छे से इसमें घुल ना जाए, क्योंकि इसमें जो है थोड़े खुरदुरे से पार्टिकल्स होते हैं, ये जब तक अच्छे से मिक्स नहीं हो जाते हैं क्रीम के अंदर तब तक हमें अच्छे से इसको मिक्स करते रहना है। इसके बाद इसको आप अपने क्लीन फेस पर अप्लाई कर लीजिए। और हाँ, जब आपने प्री bleach cream अप्लाई करी थी उसके पहले अपना फेस वॉश वगैरह कर लीजिए, वो भी सादे पानी से करना है, ज़्यादा जो है साबुन वगैरह का या फेस वॉश का यूज़ मत कीजिएगा ब्लीच को लगाने के पहले या लगाने के बाद।
तो इसको मैंने अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लिया है एंड जो है आंखों का एरिया बचा के इसको अप्लाई कीजिए और जहाँ जहाँ आपके बाल वगैरह हों उस पर भी बचाइएगा, मत लगने दीजिएगा, वरना वो भी गोल्डन हो जाते हैं। तो वहाँ पर अच्छे से फेस पर मैंने लगाने के बाद अपने नेक पर भी लगा लिया है। नेक को छोड़िएगा नहीं, वहाँ भी लगा लीजिएगा। और इसको लगाने के बाद बहुत ही अच्छी सी मुझे खुशबू आ रही थी, एकदम नाइस माइल्ड सी ऑरेंज जैसे सिट्रस फ्रूट जैसी होती है। और लगाने पर काफ़ी ठंडा ठंडा सा फील हो रहा था और ये पूरे टाइम ही रहा, कूलिंग सा इफेक्ट आ रहा था बिल्कुल फेस पर और बिल्कुल भी जलन नहीं हो रही थी। जैसे कई सारे ब्लीच में होती है, आप लगाते हो तो फेस पर जलन सी होती है, वो बिल्कुल भी इसमें नहीं प्रॉब्लम आई मुझे। एंड आंखों में भी नहीं लग रहा था, जैसे कई सारी ब्लीच में होता है ना कि जब लगाइए तो आपकी आंखों से थोड़ा थोड़ा सा पानी सा आने लगता है जलन की वजह से। मतलब ऐसा जलन वैसी नहीं होती कि बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है कि आप बर्दाश्त नहीं कर पाओ, बट हल्की सी होती है वो चीज़ इस वाले ब्लीच में बिल्कुल भी नहीं, काफ़ी अच्छा ठंडा ठंडा सा मुझे लग रहा था। तो अब जो है मैं पंद्रह मिनट इसको रखूँगी। और कई सारे लोग सोच रहे होंगे कि इसको कितनी देर रखना होता है ब्लीच को अपने फेस पर। तो कोई भी ब्लीच अगर आपकी स्किन सांवली है तो आप दस से बारह मिनट सिर्फ रखिएगा, उससे ज़्यादा नहीं। अगर आपकी medium to fair skin tone है तो आप दस से पंद्रह मिनट इसको रख सकते हैं और अगर आपकी फेयर स्किन टोन है तो आप पूरे पंद्रह मिनट इसको रख सकते हैं। तो मैं पूरे पंद्रह मिनट रखने के बाद इसको वॉश कर दूँगी और टाइम हो चुका है पंद्रह मिनट, तो अब मैं इसको वॉश करने जा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने bleach cream को वॉश कर दिया है और आप देख सकते हो कि चेहरे पे एक नेचुरल सा ग्लो आ गया है और स्किन काफ़ी ज़्यादा ब्राइट ब्राइट सी नज़र आ रही है। तो अच्छी लगी मुझे काफ़ी ज़्यादा। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि इरिटेट नहीं करती स्किन को, तो अगर आपकी स्किन सेंसिटिव भी है तो भी आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हो। तो ब्लीच यूज़ करने के बाद हमें यूज़ करना है पोस्ट bleach cream, बट मैंने इसका पाउच ओपन करके फेस पे अप्लाई कर लिया और तब तक मैंने देखा कि मेरा कैमरा ऑन नहीं है, वो बंद है, तो मैं अप्लाई कर चुकी हूँ। मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसका टेक्सचर कैसा है। नॉर्मल सा जैसे हमने प्री bleach cream अप्लाई करी थी उसी टाइप का इसका कुछ वाइट सा टेक्सचर है। तो ब्लीच यूज़ करने के बाद आप पोस्ट bleach cream को अप्लाई कर लीजिए, बस इतना ही हमें करना है और हमारा ब्लीच कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप घर में ब्लीच करना चाहते हो और कम पैसे खर्च करना चाहते हो तो आप इसको बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया था कि एटी टू रुपीज़ का इसका पैक आता है, तो तीन बार अगर आपको यूज़ करना है तो एक बार का जो आपका खर्चा आएगा वो ओनली ट्वेंटी सेवन रुपीज़ आएगा। तो इतने सस्ते में आपको कहाँ ब्लीच होकर मिल रहा है, कहीं भी नहीं मिलेगा और आप घर में आराम से कर सकते हो खुद से। आई होप आपको ये वीडियो कुछ हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो पसंद आता है तो आप इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, एंड बने रहिएगा मेरे चैनल पर आगे भी और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए। Thank you so much for watching.